दूध अंकल।
रसोई में रख दो। मेवात में हुआ हिंदुओं पर हमला। गुड़गांव तक पहुँची दंगों की आग। पता नहीं ये हमारे वाले हिंदू कब जागेंगे।
दूध अंकल।
रसोई में रख दो। बंगाल में फैली हिंसा। हिंसा में दो हिंदुओं की हत्या हुई। पता नहीं ये हमारे वाले हिंदू कब जागेंगे। पाकिस्तान में हुआ हिंदू मंदिर पर हमला। अपना घर छोड़कर भागे हिंदू परिवार। पता नहीं हमारे वाले हिंदू कब जागेंगे। एक दिन ये दंगाई हमारे घरों तक पहुँच जाएँगे। पता नहीं ये हमारे वाले हिंदू कब जागेंगे।
ओ ओ अंकल, लो, जाग गया हिंदू। अब बताओ क्या करना है? बताओ कौन सी बस्ती के ऊपर हमला करना है? बताओ कौन से मुसलमानों को मारना है? जल, जल, जल्दी चलो चलो जल्दी।
अरे अरे देखो
इससे पहले ही ये जागा हुआ हिंदू फिर से सो जाए तब तक पाँच सात मुसलमानों को तो निपटा ही आते हैं। आओ आओ।
अरे अरे देखो रुको सुनो मैं क्या बोल रहा हूँ कि मेरी उम्र हो गई है।
अच्छी बात है ना अंकल आपकी उम्र हो चली है आपने तो अपनी ज़िंदगी जी ली है आपकी तो उम्र हो चुकी है। अब धर्म के काम आने का मौका है मार नहीं सकते धर्म के लिए मर तो जाओगे ही। चलो
अरे अरे नहीं बेटा तुम तुम जवान खून हो ये तो तुम्ही जैसे लोगों को करना होगा।
ठीक है अपने जवान बेटे को भेज दो।
वो तो बेटा वो तो लंदन गया छह महीने हो गए।
पता है मैं आपके छोटे बेटे की बात कर रहा हूँ वो भी अब तो 22 साल का हिंदू हो चुका है। ओ नीटू नीटू आजा भाई बाहर। अंकल क्या कह रहे हैं? पाँच सात लोगों का मर्डर करके आना है। भेजो।
अरे देखो बेटा थोड़ा समझो बात को वो छोटा है पढ़ने लिखने वाला बच्चा है वो तो।
अच्छा वो पढ़ने लिखने वाला बच्चा है। हमारे माँ बाप ने तो हमें दंगे करने के लिए पैदा कर रखा है। ओ अंकल कब तक हम लोगों का बेवकूफ़ बनाते रहोगे? आपके बच्चे तो जाएँगे लंदन पढ़ने के लिए और हम गरीब किसान मजदूर दलित पिछड़ों के बच्चे जाएँगे दंगों में धर्म की रक्षा के लिए। अरे कब तक हम भोले लोगों का फ़ायदा उठाते रहोगे? कब तक हमें नफरत की आग में जलाते रहोगे?
ओ हो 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 दूध वाला होकर लिब्रांडुओं जैसी बातें करते हो। अब समझ में आया सुनो, ये हिंदुओं को किसान, दलित और पिछड़ों में बांटने की कोशिश मत करो। अगर हिम्मत है तो मुसलमानों के बारे में यही बात बोलकर दिखाओ।
इसमें हिम्मत की कौन सी बात है अंकल? ये तो सच्चाई है। उस साइड से कौन सा शाहरुख खान और आमिर खान की औलादे सड़कों पर उतर कर लड़ रही हैं? है तो वो भी गरीब किसानों के बच्चे ना, क्योंकि आप जैसे लोगों ने ये धर्म की रक्षा का काम हम गरीबों को ही सौंप रखा है। इसलिए जब भी दंगे होते हैं ना तो वो नेताजी नजर आते हैं कहीं दूर दूर तक जो हथियार उठाने की बात करते हैं, जो दूसरों को गोली मारने की बात करते हैं, और ना ही वो फेसबुक के ऊपर आकर धर्म की रक्षा करने वाले, वो दूसरे धर्म के लोगों को ललकारने वाले नेताजी नजर आते हैं। मरने मारने के लिए कौन बचा? हम गरीब। मरने की ज़िम्मेदारी हमारी है। आप लोग सिर्फ़ अखबार पढ़कर दूसरों को ताने मारना, आप लोग पूरा दिन टेलीविज़न के ऊपर हिंदू मुसलमान की डिबेट देखना, आप लोग पूरा दिन व्हाट्सएप के ऊपर हिंदू मुसलमान के मैसेज फॉरवर्ड करते रहना। आप जैसे अंकलों की वजह से, मीडिया की वजह से देश में इतनी नफरत बढ़ गई है, लोग एक दूसरे के दुश्मन हो गए हैं। बताओ उन दुकान वालों की क्या गलती थी जिनकी दुकानों में आग लगा दी गई? बताओ उन लोगों की क्या गलती थी जिनको घरों से बाहर निकालकर मार दिया गया, जिनके घरों पर हमला किया गया, जिनकी गाड़ियों को फूका गया, जिनकी गाड़ियों के शीशे तोड़े गए? इलेक्शन के टाइम तो तुम लोग बड़ा कह रहे थे कि फलाने नेता को वोट दे दो, धर्म खतरे में है, फिर सारा खतरा टल जाएगा, डबल इंजन की सरकार बनवा दो। टल गया खतरा। उन्नीस में बंटवारे के टाइम भी जिस हरियाणा में दंगे नहीं हुए, अब वहाँ हर साल दंगे हो रहे हैं और डबल इंजन लाशों की पटरी पर सरपट दौड़ता जा रहा है। लेकिन आप जैसे अंकल सरकार से सवाल नहीं करेंगे, पुलिस से सवाल नहीं करेंगे, ये नहीं पूछेंगे कि जब दंगा हुआ तो सरकार कहाँ थी, पुलिस ने कार्रवाई क्यों नहीं की, सब कुछ पता होते हुए भी कार्रवाई क्यों नहीं की। बताओ पुलिस वालों को क्या आदेश दिए गए थे? मुझे अंकल सिर्फ़ एक बात बता दो, क्या आपके कहने पर हमारे पूरे परिवार ने डबल इंजन की सरकार बनवाने के लिए वोट दी थी या नहीं दी थी?
हाँ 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 दी थी।
तो बताओ ऐसी सरकार का हम क्या करें जो हर दंगे के टाइम गायब हो जाती है? आपकी सरकार के नेता खुद कहने लग जाते हैं, नहीं नहीं अपनी रक्षा खुद करो, पुलिस पर भरोसा मत करो, सरकार पर भरोसा मत करो, हथियार उठा लो, दंगाई बन जाओ। क्या करें हम ऐसी सरकार का? मणिपुर से लेकर हरियाणा तक में जहाँ भी वोट दी वहाँ आग लग गई, जहाँ भी वोट दी वहाँ पर लोग एक दूसरे के दुश्मन हो गए। आप जैसे लोगों ने हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान कर करके लोगों में इतना जहर भर दिया कि अब अगर कोई गलती से मोदी और योगी की बुराई कर दे तो लोग गोली मार देते हैं। अरे वो मुंबई जयपुर ट्रेन में जो कुछ हुआ है उसके दोषी आप जैसे लोग भी हो।
बंद करो अंकल, बंद करो ये जात धर्म के नाम पर लोगों को भड़काना, उकसाना। अगर आप लोगों को लग रहा है ना कि खतरे में है, खतरे में है, तो पुलिस को कॉल करो, सरकार से सवाल पूछो, क्योंकि मंदिर के बाहर निकाली गई चप्पल से लेकर आपकी गाड़ी के शीशे तक की रक्षा करना पुलिस का, सरकार का काम होता है। उनको अपनी ज़िम्मेदारी से मत भागने दो। बताओ इस सरकार को, ये जो दंगे होते हैं ना, ये सरकार की सफलता नहीं, सरकार की विफलता होती है। बताओ इन नेताओं को कि आप इनको इसलिए वोट नहीं देते कि आप अच्छे दंगे करवाते हो, बल्कि आप लोग इसलिए वोट देते हो कि दंगे ना हो।